पार्ट आठ, समय। आदमी तीन प्रकार के होते हैं। समय पर घर पर ना मिलने वाले, समय पर किसी के घर ना जाने वाले और ना ही समय पर किसी के घर पर मिलने वाले। इसके बाद कुछ मुट्ठी भर जीवधारी बचते हैं, जो समय पर घर पर मिलते हैं और समय पर दूसरे के घर भी जाते हैं। सज्जनतावश हम उन्हें भी आदमी कह देते हैं। ये असल में टाइम पीस है। ये घर में रहेंगे तो टाइम पीस देखते रहेंगे और बाहर होंगे तो हाथ घड़ी देखते रहेंगे। उन्हें हम बर्दाश्त कर लेते हैं, इसलिए इनकी चर्चा करना व्यर्थ है। चर्चा उनकी करनी है जिन्होंने सुबह आठ बजे घर पर मिलने का वादा किया था, पर वे घर पर नहीं हैं। हम उनका बैठक में इंतज़ार कर रहे हैं। बड़ा लड़का शिष्टता का निर्वाह करने के लिए बैठा हुआ कोई किताब पढ़ रहा है। वह बीच बीच में आँख की कोर से हमें देख लेता है कि हम उठने की तैयारी कर रहे हैं या नहीं। हम तनाव कम करने के लिए उससे उसकी पढ़ाई के बारे में पूछ लेते हैं, खेल के बारे में बात कर लेते हैं। वह हमारे बड़े सवालों का छोटा सा जवाब देता है और हमें लगता है कि हम बच्चे हैं और बुज़ुर्ग के सामने बचकानी बकबक कर रहे हैं। समाचार पढ़कर विज्ञापन पढ़ने लगते हैं। बीच बीच में पूछ लेते हैं, कहाँ गए हैं? वह जवाब देता है, पता नहीं। कब तक आएँगे? पता नहीं। कुछ कह गए थे? कुछ नहीं। हम फिर अखबार देखने लगते हैं। ज़रूरी काम है। भीतर औरतें परेशान हैं। उनका बाहर स्वतंत्रता से निकलना बंद है। पास ही दरवाज़ा है। भीतर से औरतों की बातें सुनाई पड़ती हैं। यह अच्छा है, सवेरे से आकर बैठ गया है। उठने का नाम ही नहीं लेता। अरे कह दिया कि घर पर नहीं है तो जाता क्यों नहीं है? है कौन ये? अरे वही है, क्या नाम है उनका? कुछ काम धाम है नहीं तो यहाँ बैठे, वहाँ बैठे। पर इनकी भी तो आदत है कि जिस तिस से कह देते हैं कि घर आना, हमारा चेहरा लाल हो जाता है। कान की लोरियाँ जलने लगती हैं, मगर हमें ज़रूरी काम है। आखिर हम उठते हैं, लड़के से कहते हैं अच्छा अब हम जाते हैं, कह देना कि हम आए थे। लड़का बहुत कम खुश होकर नमस्ते करता है और हमें विदा कर लेता है। शाम तक वे कहीं मिल जाते हैं तो चौंक कर कहते हैं, अरे मैं तो भूल ही गया, तुम्हें बड़ी परेशानी हुई होगी ना, मुझे सख्त अफसोस है। अच्छा कल आठ बजे आ जाओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। दूसरे दिन आठ बजे फिर पहुँचते हैं। बड़ा लड़का फाटक पर आकर हमारे पूछने से पहले ही कह देता है, वे घर में नहीं हैं, कहाँ गए हैं पता नहीं, कब तक लौटेंगे पता नहीं, कुछ कह गए हैं कुछ नहीं।
वह फाटक तक इसलिए भागता आया है कि हम वहीं से लौट जाएँ, पर हमें काम है और हम खुद फाटक खोलकर भीतर आ जाते हैं। छोटा लड़का हमें देखकर दरवाजे से चिल्लाता हुआ भीतर भागता है, ओ अम्मा, वह फिर आ गया। हम बैठक में बैठ जाते हैं। बड़ा लड़का किताब पढ़ने लगता है। हम कल का अखबार पढ़ने लगते हैं। लड़का मुँह छिपाकर हंसता है। छोटे बच्चे दरवाजे पर आकर हमें देखते, देख जाते हैं। भीतर औरतों की बातचीत सुनाई देती है। लो, वह तो फिर से आकर बैठ गया। बड़ा मट्ठर आदमी है। कह दिया कि आदमी घर पर नहीं तो जाकर अपना काम धाम क्यों नहीं देखता? कुछ काम धाम हो तो देखे। सब हंसती हैं। छोटा लड़का सारे परिवार की भावना समझकर दरवाजे पर आकर कहता है, ए, पापा बाहर गए हैं। हम अनसुना करते हैं। लड़का फिर कहता है, पापा बाहर गए हैं। बड़ा लड़का उसे अनुचित समझाता है। वह उसे डांटता है, ए मुन्ने, भाग यहाँ से, चुप। छोटा लड़का भाग जाता है, मगर फिर आता है, पापा बाहर गए हैं, ए मुन्ने, चुप, चाटा खाएगा। मुन्ने को अब इस खेल में मज़ा आने लगा है। दरवाजे पर आकर बार बार कहता है, पापा बाहर गए हैं। बड़ा लड़का उसे डांटता है तो वह खिलखिलाकर ताली बजाता हुआ भीतर भाग जाता है। फिर आता है। हम उठते हैं, कहते हैं, पता नहीं वे कब आएँगे। अच्छा हम चलते हैं। बड़ा लड़का बहुत खुश होता है। जब फाटक बंद करने के लिए हम मुड़ते हैं तो देखते हैं कि लगभग सारा परिवार खिड़की और दरवाजे पर है और बड़ी दिलचस्पी से हमें जाते देख रहा है। इतनी तपस्या के बाद अगर वे कभी घर पर मिल गए तो लगता है कि भगवान को पा लिया। जो लोग समय तय करके भी घर पर नहीं मिलते हैं, वे मुझे भगवान के एजेंट मालूम होते हैं। वे हमें अभ्यास कराते हैं कि कैसे बिना उबे अवमानना की अवहेलना करके अनिश्चित काल तक के लिए किसी के दरवाजे पर इंतज़ार किया जाता है। भगवान के दरवाजे पर तो कोई जन्म इंतज़ार करना पड़ता है। अगर उधर कुछ अभ्यास हो गया तो उधर आसानी पड़ेगी। दूसरी बात यह है कि इंतज़ार से प्रेम बढ़ता है। हर क्षण वही मन में रहता है और आँखें फाटक पर बिछी रहती हैं। प्रेम का ज्ञान इसी बात से तो होता है कि कौन आपका कितना देर इंतज़ार करता है। मेरे दोस्त हैं, उनसे मैं मिलने का समय तय कर लेता हूँ, पर उस वक्त हरगिज़ उनके घर नहीं जाता। यह निश्चित है कि वे घर पर नहीं होंगे। समय की पाबंदी के लिए जितनी सावधानी चाहिए, उससे कम कभी समय पर ना मिलने के लिए नहीं चाहिए। मैं उनके घर ऐसे वक्त जाता हूँ जब उन्हें मिलने की बिल्कुल संभावना नहीं हो और वे मिल जाते हैं। वे किसी कमेटी के सदस्य हैं जिसकी बैठक में उन्हें होना चाहिए, मगर उस वक्त वे घर पर मिल जाएँगे। जब मेरा उनसे नया परिचय था और कुछ औपचारिकताएँ बाकी थी, तब उन्होंने मुझे दूसरे दिन ग्यारह बजे खाने पर बुलाया। मैं ठीक ग्यारह बजे पहुँच गया। मालूम हुआ कि वे घर पर नहीं थे। आते ही होंगे यह सोचकर मैं बैठ गया। बारह बज गए तो मैंने उनके लड़के से पूछा, कहाँ गए हैं? उसने कहा, कुछ पता नहीं है। कब आएँगे? कुछ बता गए हैं? नहीं। मैं बैठा रहा। जब तक एक बज गया तब लड़के ने कहा, आपको कुछ ज़रूरी काम होगा? मैं उसे कैसे बताता कि क्या काम है? मैं अलबत्ता इतना समझ गया कि इस परिवार में मेरे लिए भोजन का कोई प्रबंध नहीं है। मैं थोड़ी देर और बैठकर उठ गया। शाम को मुझे मालूम हुआ कि जब मैं उनके घर बैठा था, तब वे खुद दूसरे के घर भोजन कर रहे थे। मुझे मिले तो बहुत दुखी हुए। कहने लगे, अरे, बड़ी गलती हो गई, मैं भूल ही गया, फलां के यहाँ बैठा था, उन्होंने बहुत ज़ोर दिया तो मैंने वहीं खाना खा लिया। अच्छा अब कल ज़रूर आ जाना। कई सालों के उनके साथ के अनुभवों से मैंने सावधानी की दीवार अपने आसपास खड़ी कर ली थी। वे जिस वक्त घर पर मिलने का वादा करते, उस वक्त मैं कभी नहीं जाता और जब वे मेरे घर आने की बात तय करते, तब मैं बेखटके बाहर घूमता। मुझे विश्वास था, वे उस वक्त नहीं आएँगे। उन्होंने शाम को सात बजे आने का कहा तो सुबह आठ बजे तक भी आ सकते हैं। वे घर से इधर आने के लिए ही निकलेंगे, पर रास्ते में जो मिल जाएगा उसी के हो जाएँगे। उससे बातें करने लगेंगे, उसके घर चले जाएँगे, वहाँ खाना खा लेंगे और तब उन्हें याद आएगा कि किसी से मिलने का वक्त तय किया था। वे हड़बड़ा कर भागेंगे, पर रास्ते में कोई मिल गया तो उसी के साथ हो लेंगे। लेकिन कई सालों बाद मेरी सावधानी की दीवार फिर टूटी। हमारे एक मित्र का तबादला हो गया। मित्र से उनके भी अच्छे संबंध थे। मिले तो भावुक हो उठे। अरे, अब ना जाने कब मिलना होता है। इतनी दूर चले जाओगे, कब जा रहे हो? मित्र ने तारीख बताई। वे बोले तो कल शाम को हमारे साथ भोजन करो। तुम और परसाई दोनों आ जाओ। देखो, भूलना मत, मैं राह देखूँगा। मेरे मन में खटका तो हुआ, पर वह भावुकता और आत्मीयता के सामने मैं भी गाफिल हो गया। दूसरे दिन शाम को हम उनके घर पहुँच गए। वे घर पर नहीं थे। हम दोनों अब सचेत हो गए। मित्र ने कहा, यार, उन्हें जानते हुए भी तुमने कल हाँ कह दिया। मैंने कहा, निमंत्रण तो तुम्हारा था, मैं बाधक क्यों बनता? उसने कहा, लेकिन हम आ क्यों गए? हाँ कह देते पर आते नहीं। मैंने कहा, पर उन्होंने भोजन का प्रबंध करवा लिया हो तो फिर ना आना कितना बुरा होता? उसने कहा, कहाँ प्रबंध करवाया होगा यार, लड़के से पूछ लो ना। मैंने लड़के से पूछा, क्यों वे कुछ कह गए हैं? वह बोला, जी नहीं, वे तो कुछ नहीं कह गए हैं।
हमने एक दूसरे की तरफ़ देखा और उठ खड़े हुए। रास्ते में किसी ने बताया कि वे अमुक जगह बैठे हैं। हम वहाँ पहुँचे। इसके पहले कि मैं उनसे शिकायत करूँ, वे उस मित्र से बोले तो कब जा रहे हो? देखो भाई, जाने से पहले हमारे साथ भोजन ज़रूर करना। बोलो, कब आ रहे हो? कल शाम को ही आ जाओ। वे इस तरह बोले जैसे उन्हें तबादले का समाचार अभी मिला है। अब हम पूरी तरह रक्षा के लिए तैयार थे। मित्र ने कहा, आजकल मेरा बिल्कुल अनिश्चित है, इसलिए समय तय करना ठीक नहीं होगा। मैं किसी भी दिन आ जाऊँगा। वे बोले हाँ हाँ कभी भी आ जाओ। तुम्हारा ही तो घर है और मैं तो हमेशा घर पर ही रहता हूँ। ऐसे लोगों की निंदा भी होती है कि वे समय का कोई ध्यान नहीं रखते और अपना तथा दूसरों का वक्त खराब करते हैं। पर मेरा मत दूसरा है। ऐसे लोग ज्ञानी हैं। वे जानते हैं कि हम अनंत हैं और आत्मा अमर है। जल्दी वे करें और समय का ध्यान वे रखें। उनकी उम्र पचास साठ वर्ष की होती है। हमारी उम्र तो करोड़ों साल है, क्योंकि आत्मा कभी मरती नहीं। जो काम इस जन्म में पूरे नहीं हुए, उन्हें अगले जन्म में पूरे कर लेंगे, या उसके बाद अगले जन्मों में। इस बार आत्मा ने मनुष्य का चोला लिया है, अगली बार वह मेढक का चोला भी ले सकती है। तब मेढक के रूप में हम वे काम पूरे कर लेंगे जो आदमी के रूप में भी नहीं कर पाए। जल्दी क्या है? हरिशंकर परसाई। पाठ नौ।